नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बनाएँगे बहुत ही टेस्टी, सुपर सॉफ्ट, एकदम नरम नरम तिल के और गुड़ के लड्डू। ये लड्डू घर के बच्चे और बुज़ुर्ग सभी आसानी से खा सकते हैं और खाने में ये इतने ज़्यादा टेस्टी लगते हैं कि जब आप इनको बना के खाएँगे तो आपको बहुत ही मज़ा आएगा। और इनको बनाने में टाइम और मेहनत बिल्कुल नहीं लगती है। पाँच से दस मिनट के बीच में ये बनके तैयार हो जाते हैं। तो रेसिपी शुरू करने से पहले अगर अभी तक आप सभी ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ आप सब चैनल को सब्सक्राइब कर लें। वीडियो को शुरू से लेके आखिरी तक देखें और हाँ, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें। मैं अपने चैनल पे हर रोज़ एक नया रेसिपी वीडियो अपलोड करती हूँ और ये वीडियो आप सबके लिए भी यूज़फुल हो सकते हैं। देखिए कितने अच्छे हमारे लड्डू बने हुए हैं और अभी सर्दियाँ हैं, सर्दियों में तिल खाना बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। आप अपने बच्चों को और बुज़ुर्गों को भी ये लड्डू ज़रूर बना के खिलाएं, बहुत टेस्टी लगते हैं ये। तो आइए फिर शुरू करते हैं अपने लड्डू बनाना। तिल गुड़ के लड्डू बनाने के लिए मैंने 250 ग्राम तिल लिए हैं और 150 ग्राम गुड़ लिया है। मीठा आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग थोड़ा सा कम ज़्यादा कर सकते हैं, लेकिन बहुत कम गुड़ भी अगर आप लेंगे तो लड्डू बांधने में आपको दिक्कत हो सकती है। और तिल में ही मैंने दो से तीन हरी इलायची फोड़ के डाल दी हैं, बहुत ही अच्छा इनका फ्लेवर आता है। बिल्कुल सिम गैस पे दो मिनट तक हम अपने तिल को भून लेंगे। गैस का फ्लेम बिल्कुल भी हाई पे नहीं करेंगे और तिल का कलर भी हमें बिल्कुल चेंज नहीं करना है। तिल हमारे भुन के तैयार हो गए हैं। जैसे ही तिल में से चट चट की आवाज़ आए, आप गैस का फ्लेम बंद कर लें। अब इनको हम ठंडा होने के लिए रखेंगे। आप चाहें तो किसी भी बड़ी पराती या प्लेट में भी ठंडा कर सकते हैं। थोड़े से हमने पिस्ता लिए हैं, इनका हम पाउडर बनाएंगे। ड्राई फ्रूट डालना टोटली ऑप्शनल है, अगर आप चाहें तो डालें, नहीं तो सिर्फ तिल और गुड़ से भी ये लड्डू बनाए जा सकते हैं। लेकिन बच्चे इन सभी चीज़ों को डालने के बाद बहुत ही चाव से कोई भी लड्डू या बर्फ़ी खा लेते हैं, इसलिए हम डाल रहे हैं। आप पाउडर ना बनाना चाहें तो इनको काट के भी डाल सकते हैं। इधर हमारे तिल भी ठंडे हो गए, अब इनको भी हम पीसेंगे, क्योंकि आज के लड्डू में ना हम मावा डाल रहे हैं ना घी, इसलिए तिल को थोड़ा सा आप बारीक करें, बहुत ज़्यादा बारीक भी नहीं और बहुत ज़्यादा मोटा भी नहीं, क्योंकि अगर आपने बहुत ज़्यादा मोटा रख लिया तो फिर तिल के लड्डू नहीं बनेंगे, और अगर आपने बहुत ही ज़्यादा इसको बारीक पीस दिया तो फिर ये खाने में कड़वे लगेंगे। और ये डेढ़ सौ ग्राम मैंने गुड़ लिया है, इसका भी बिल्कुल हमें पेस्ट बना लेना है। आप चाहें तो तिल और गुड़ एक साथ भी पीस सकते हैं।
तिल की जब भी कोई भी मिठाई बनती है, अगर उसमें मीठा कम हो और तिल ज़्यादा हो तो ही वो खाने में ज़्यादा टेस्टी लगती है। लेकिन अगर आप चाहें तो तिल और गुड़ की क्वांटिटी सेम भी ले सकते हैं। और सारा पेस्ट निकाल के हम तिल के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसमें थोड़ा सा तिल डाल के इसको अच्छे से नीचे तक पहुँच लेंगे। तिल की सभी मिठाई मुझे तो बहुत ही ज़्यादा पसंद है, चाहे लड्डू हो, चाहे बर्फ़ी हो, या फिर ऐसे ही आप तिल को कूट के इसमें कोई भी मीठा मिला के खा सकते हैं। जार को भी हमने बहुत ही अच्छे से साफ़ कर लिया है। और इलायची का बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। अगर आपके पास है तो आप दो ही हरी इलायची कूट के ज़रूर डाल लें। और अभी सारे पेस्ट को हम अच्छे से तिल के साथ मिक्स करेंगे। ये थोड़े से मैंने ड्राई फ्रूट भी काट के रखे थे, ये भी मिक्स कर लिए। ड्राई फ्रूट डालना टोटली ऑप्शनल है, अगर आपको पसंद है तो आप डाल लें, नहीं तो सिर्फ तिल और गुड़ से भी आप ये लड्डू बना सकते हैं। और ये जो पिस्ता का हमने पाउडर बनाया था, आप चाहें तो इसको लड्डू के साथ मिक्स करके लड्डू बना लें, या फिर लड्डू बनाने के बाद इनको रोल भी कर सकते हैं, जिससे और भी देखने में ये सुंदर लगेंगे। आप चाहें तो इस तिलकुट को ऐसे भी खा सकते हैं, लड्डू बनाने की भी ज़रूरत नहीं है। आप इसको किसी डब्बे में भर के रख लें, कटोरी और चम्मच से आप ऐसे ही डाल के खा लें, बहुत टेस्टी लगते हैं ये। और हाथ पे थोड़ा-थोड़ा घी लगाते हुए हम इसके लड्डू बांधेंगे। थोड़ा सा ज़ोर लगा के लड्डू बांधने पड़ेंगे क्योंकि हमने इसमें गुड़ बहुत ही कम डाला है। अगर आप गुड़ और तिल की क्वांटिटी सेम रखते हैं तो फिर तो लड्डू बनाने में बिल्कुल भी मुश्किल नहीं होती, बहुत जल्दी जल्दी लड्डू बन जाते हैं। आप चाहें तो इस टाइम पे एक दो चम्मच घी की भी इसमें डाल के मिक्स कर सकते हैं। अगर आपके लड्डू नहीं बन रहे हैं तो आप इसमें थोड़ा सा घी डाल के मिक्स कर लें और फिर लड्डू बना लें। और सारे लड्डू हमें इसी तरह से बना बना के रख लेने हैं। बहुत ज़्यादा बड़े लड्डू हम इसके नहीं बनाएंगे।
देखिए कितनी जल्दी सारा काम हो गया है। दो मिनट तिल भूनने में लगती हैं और उसके बाद मैक्सिमम आपको पाँच सात मिनट और लगती हैं सारा काम करने में, तिल को पीसने में, गुड़ को पीसने में और लड्डू बनाने में। और फटाफट से एक बहुत ही टेस्टी साथ ही साथ हेल्दी मिठाई बनके तैयार हो जाती है। जो लोग चीनी, खांड या बूरा खाना पसंद नहीं करते, वो गुड़ में इन लड्डुओं को बना के खाएँगे, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगेंगे। और सारे लड्डू देखिए हमने इसी तरह से अपने बना लिए हैं। और इन लड्डुओं का ख़राब होने का भी कोई डर नहीं होता, आप इनको एक बार बना के रख लें, महीने तक आप आसानी से इनको खा सकते हैं। थोड़ा थोड़ा घी आप ज़रूर लगा लें हाथ पे, जिससे बहुत ही आसानी से लड्डू बंध जाएँगे। मार्केट से जो हम तिल के लड्डू लेके आते हैं, उसमें बहुत ही ज़्यादा मीठा होता है और इतना सारा सामान होता भी नहीं है जितना हम अपने घर पे डाल सकते हैं। देखिए हमने इसमें हमने मनपसंद ड्राई फ्रूट डाल लिए हैं और इनको गुड़ में बनाया है। बहुत ही आसानी से ये बन भी गए हैं और इतने ज़्यादा नरम है ना ये, बहुत ही ज़्यादा नरम, हर कोई इनको खा सकता है। तो हमने अपने सारे लड्डू बांध के तैयार कर लिए और देखिए कितने अच्छे हमारे लड्डू बने हैं, बहुत ही ज़्यादा ये टेस्टी हैं। आप इनको बना के किसी भी एयरटाइट डब्बे में भर के रख लें और जब भी आपका कुछ मीठा खाने का दिल करे एक लड्डू निकालें और खा लें, क्योंकि ये टेस्टी भी हैं और साथ ही साथ हेल्दी हैं। आपको बिल्कुल भी टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, आप आसानी से इनको खा सकते हैं। आप सबका भी ज़रूर ये लड्डू खाने का दिल कर रहा होगा, तो देरी किस बात की है, जल्दी से उठिए, बनाइए, खाइए और अपने फीडबैक मुझे कमेंट करके ज़रूर शेयर कीजिए। अगर आप सबको मेरी रेसिपी अच्छी लगती है तो प्लीज़ मुझे कमेंट ज़रूर करा करें, मुझे बहुत अच्छा लगता है। बहुत जल्द मैं आप सबके साथ आऊँगी एक और नई रेसिपी लेके, तब तक के लिए गुड बाय। खुश रहें, स्वस्थ रहें, मस्त रहें और मेरे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें, लाइक करें, अपनी फैमिली और फ्रेंड्स के साथ शेयर करें। आज के लिए सिर्फ इतना ही, कल फिर मिलेंगे एक नई और मज़ेदार सी रेसिपी के साथ। तब तक के लिए गुड बाय।